स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel online JK classes में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं Bihar Jameen sarve 2023 के बारे में। अगर आप भी ज़मीन से संबंधित कोई भी जानकारी पाना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको मेरे चैनल पर टाइम टू टाइम अपडेट मिलता रहे। तो चलिए बात कर लेते हैं इस वीडियो में ज़मीन सर्वे से संबंधित जो भी जानकारी नई सामने आई है वो मैं आपके साथ साझा करने जा रहा हूँ। बिहार सरकार फरवरी में तीसरे और चौथे चरण का विशेष भू सर्वेक्षण शुरू करेगी। इसकी तैयारी चल रही है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने इसके लिए व्यापक कार्य योजना बनाई है। इस समय 20 जिलों में यह कार्य चल रहा है। इस इन जिलों के नवासी अंचलों के 208 शिविरों के तहत उनचास सौ नवासी गांवों में विशेष सर्वेक्षण का कार्य हो रहा है। यहाँ सत्ताईस उनतीस विशेष सर्वेक्षण अमीन, दो सौ बयासी कानूनगो एवं एक सौ चौंसठ विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारियों को यह जिम्मेवारी सौंपी गई है। जमीन सर्वे के पहले चरण में किशनगंज, कटिहार, बेगूसराय, खगड़िया, लखीसराय, जहानाबाद, शेखपुरा, अररिया, पूर्णिया, सीतामढ़ी, सुपौल, सहरसा, मधेपुरा, पश्चिम चंपारण, जमुई, मुंगेर, नालंदा, शिवहर, बांका व अरवल जिले में सर्वे का काम हो रहा है। यहाँ अब तक लगभग 4000 गांव में किस्तवार 1200 गांव में कानापुरी, 800 गांव में खेसरा पंजी का निर्माण कर 700 राजस्व गांव में रैयतों के मध्य खानापुरी पर्चा व एलपीएम का वितरण किया गया है। लगभग 400 राजस्व गांव में प्रारूप <clears throat> अधिकार अभिलेख व 200 में अंतिम अधिकार अभिलेख एवं मानचित्र प्रकाशित किया गया है। दूसरे चरण में इन्हीं जिलों के शेष एक सौ इकतीस अंचलों के छियानवे सौ गांव में काम हो रहा है। यहाँ 5000 गांव में खतियान की विवरणी तैयारी की गई है। इस चरण का कार्य इस साल अगस्त तक पूरा होगा। इन कार्यों के लिए अड़सठ सौ पचहत्तर पद स्वीकृत किए गए हैं। इनमें इकतीस सौ तीस विशेष सर्वेक्षण कर्मी कार्य कर रहे हैं। कार्यबल उपलब्ध होने पर तीसरे और चौथे चरण में तेरह जिलों में दो सौ पाँच अंचलों में यह कार्य शुरू करने की योजना है। संविदा कर्मियों का बढ़ेगा वेतन।
साथ ही आपको बताते चलें, जो भी जमीन सर्वेक्षण में जुटे कर्मचारियों के वेतन वृद्धि पर विचार हो रहा है। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने इसके लिए राज्य सरकार से अनुरोध किया है। यही नहीं, यात्रा भत्ता को लेकर भी सकारात्मक पहल की जा रही है। ऐसे में विभाग के सचिव जय कुमार सिंह ने हड़ताल पर गए संविदा कर्मियों से अपने कार्य पर वापस आने की अपील की है। साथ ही हड़ताल कर रहे कर्मियों को यह भी बताया गया है कि राज्य सरकार की अति महत्वपूर्ण विशेष सर्वेक्षण योजना को बाधित करने का कारण कर्मियों को दंडित भी किया जा सकता है। तो अब तक के लिए ये बड़ी खबर और सबसे बिहार से संबंधित ये जमीन सर्वे से संबंधित नई खबर है। बिहार में अगले महीने से शुरू होगी तीसरे और चौथे चरण का जमीन सर्वे। संविदा कर्मियों का भी वेतन बढ़ेगा, यानी इसी महीने फरवरी में ही, क्योंकि ये अभी अभी शुरू हुआ है महीना, इसी महीने के मैं बात कर रहा हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही ज़मीन से संबंधित कोई भी जानकारी पाने के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।